हे गाई नमस्कार आप लोगों को टाप 10 क्लास के पहरे सी यूटूब है पर स्वागत है आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले 27 परोली को होने वाले कच्छादस की विज्ञान में महत्पूर बहुविकल्पी जो प्रशन है उन सभी प्रशनों की चर्चा आज की वीडिय करने वाले प्यारे बच्छो इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है आपकी एक्जाम में 100% गारंटी के साथ बोलना हो प्यारे बच्छो कि अगर आपने ये तीनों वीडियो देखा होगा तो इससे बाहर कहीं भी कोई भी बहुविकल्पी प्रशन नहीं बनने वाला प् चैनल पर नए आओंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ वीडियो को शेर प्रशन आता है तो वीडियो को लाइक करना मत हो लेगा चलिए क्रास को स्टार्ट कर लेते हैं बहुत इक विज्ञान का सबसे पहला क्यूस्चन आप से क्या करा ध्यान से पहरे बच्でき Ettore प्रशन उसक का निवारन जो हो ता है सम लोग उत्तर लिंस करतें उत्तर लिंस लगाके करते हैं और व्रेटीना के आगे किसमेबनता है ँट दोस्ता है चले आप प्रस नमबर दो की बात करेंगे प्रस नमबर दो क्या गहा रहा प्रवचो एक ऑतर लेंस की फोकस दूरी पाँच मिटर है तो इसकी छमता क्या होगी तो प्रवचो छमता का फामूला होता है P एक बटे F होता है ठीक एक बटे पांच कर देंगे डिवाइट कर देंगे तो 0.2 आ जाएगा तो चमता कितना हो जाएगा 0.2 डायोक्टर तो देखें पैरे बच्छो 0.2 डायोक्टर ऑटर लेंज की फोकस दूरी ड़ात्मक होती ने इसलिए माइनस है ठीक अगला अगला क्या तीसरा प्रश्ण कर स्वास्थ नेट के लिए दूर विन्द होता है ठीक कि किसी वी इस गरा विल सब्से जादा वोता है उसमें बिचलन सबसे कंगा 5 प्रेस्टि dol02 निइकति के लिए किस चस्मे का प्रयोग करना चाहिए या किस चस्मे का प्रयोग होना चाहिए तो निकर देश्टी दोस्त में हम लोग ऐसे चस्मे का प्रयोग करते हैं जिसमें अवतर लिंस लगा हो तो निकर देश्टी दोस्त के निवारेंड के लिए चस्मे में कौन से लिंस का प् बिचलन होता है इससे पहले भी रिपीट हुआ था कहीं ध्यान से दिखेगा प्रिजम में स्वेत प्रकास की किरड़े जब क्या होती है कि गुजरती है तो सबसे अधिक बिचलन क्या होता है बैगनी रंग में होता है इंपॉर्टिन किस्चन है इसी वार रिपीट हो गया है इस फ़िएन से लिखेगा इस साथी प्रशन किया करा कर्या है कि एक माइक्रो आप्रम का मान कितना होता है तो प्रभलें का मान रिपीड़ेंट होता है द्यान दिखेगा ओम के नियंट ऺORIAप बनता हो ấy कि सी Nicole और में प्राफ्ष तो प्यार में पढ़ा कि जो बोल्टेज बढ़ाएंगे तो current भी बढ़ता जाता इनके वीज जो graph होता वो सीधी रेखा होती एक इक सरल रेखा होता तो वो देखें आपका जो graph है वो एक सरल रेखा में क्या होगा प्रौफ भी प्रसुण परिपत में विद्धु सकती को प् सेहले कि करेंगे सबसे पहला किस्ट रकार्बन में नहीं होता। जो हाइड रइक होते होते हैं क्या है इसलिए विल्कुल करेक्ट है का IOPSC name क्या है पैरवाचो तो option number chart हो दिये गए है तो ध्यान से देखिएगा कि इसका जो IOPSC name है वो क्या है पैरवाचो eth Content L है ethane L है इसका kya है ですね आगे क्या 3 परस्ण क्या है propane का रासाइनिक सुतर क्या है पैरवाचो propane का रासाइनिक सुतर क्या है तो ध्यान से दिखेगा जो प्रोपेन का राशा निक्सुत्र है वो कितना है C3H8 है कितना है C3H8 होता है उसके बाद चौथा क्या करा कि प्रोपेनाल है इन में से बताओ पहचानों के इन में से कौन सा प्रोपेनाल है तो प्रोपे नाल होता है वो C3H6OH के द्वारा दिख्या जाता है इसलिए जो प्रोपे नाल होगा वो क्या हो जाएगा ध्यान से दिखेगा वारी गए चौता प्रस्ट जो हम लोग फिर से दिखेंगे है कुँअ होता है तो जो प्रोपे नाल होता है पैरबचो क्या क्या कर रहा है इन में से जो अफ्टन दिये गए इन चारो आप्शनों में से देख के बतारा है कि कौनसा आ शन्तिरवती जो होता है को Um थारोता है मार्स गैस मुख्यत्र का प्रियोग होता है इस वाथ लुए सब गया दिशे क्रियात्मक समू है प्रोपे नैल में जो क्रियात्मक समू है वो क्या होता है ध्यान से देखेगा तो जो प्रोपे नाल होता उसका क्रियात्मक समू यह होता है CHO ठीक आगला अफ आठवा प्रेशन क्या करा पर्वॐ्यँदो एर्वधो एथे नाईक कमल क logo सुत्र होता था CS2 looking OS CS3 CEO Š अगला नौोँ प्रेशन क्या कर स्वार्वन प्रमार की शुनियोटा होती है कार्मन प्रमार्ण की संजगता क्या होती प्यारव चो चार होता है आगे क्या है प्यारव चो दसवा प्रस्ण है कि एलकेन का सामान ने सुत्र है एलकेन का जो सामान ने सुत्र है वो क्या होता प्यारव चो तो एलकेन का सामान ने सुत्र होता है CNS212 क्या होता है अब हम बात करेंगे भागतीन की अर्थाद बाइलोजी के कुछ मातवबोर वहीकलबी प्रस्जन है उनमें से सबसे पहला प्रस्द है कि बिकासिय द्रिष्ट्री कोड से हमारी किसके अधिक समानता है चीन के विद्यार्थी चिंपयजी या मकडी या ननावधीज तो क्या है जाई गोट में जाई गोट में गुड़ सुत्रों की संख्या होती है तो जाई गोट में जो गुड़ सुत्रों की संख्या होती है पहले वच्छों वो क्या होता है टू एक्स होता है तो पहले वच्छों तीसरा प्रेशन क्या करा कि गर्म जल प्राप्त करने के लिए कि हम सौर जलतापक का प्रयोग किस समय नहीं करते हैं तो पहरे वच्छो जो बादल वाले दिन होते हैं उस समय हम लोग सौर जलतापक का प्रयोग नहीं करते हैं चलिए अब हम बात करेंगे प्रस नंबर 4 का प्रस नंबर 4 आप से क्या करा कि जो ग्लोबल वार्मिंग के के उत्तरदाई गैस कौन सो होता है तो पैरवेच्चों वो जो कार्वन डाई आकसाइड जो होता है वही ग्लोबल वार्मीन के लिए उत्तरदाई गैस होता है पासवा प्रस्ण है जिवास्म उर्जा का स्रोत है जिवास्म उर्जा का जो है स्रोत है वो पैरवेच्चों आप पहले बचो सौर उर्जा, सौर उर्जा एक ऐसा स्रोत है जो कि नवीन करड़ी उर्जा के अंतर गताता है साथवा प्रशन, सौर सिल बनाने में किसका उपयोग किया जाता है, लोहा, चादी, ताबा या सिलकार सौर सिल बनाने में किसका उपयोग किया जाता है तो प्यारवचो सिलिकान का उपयोग सौर सिल बनाने में करते है आगला प्रस्ण आठवा नमबर क्या है सुरी से आने वाली जो UV विक्रण है वो हमारी रच्छा करती है UV विक्रण से हमारी रच्छा करती है सुरी से आने वाली जो विक्रण होती है उनसे हमारी रच्छा कौन करता है प्यारवच्छो तो आप देखे तो जो ओजोन होता है जो ओथरी होता है यही हमारी क्या करता है रच्छा करता है नवा प्रश्णा है चिपको अंदोलन का नित्रित किसने किया था तो वो सुंदरला बहुगोरा जो थे वही चिपकों अल отпलन का क्या किये थे मितित किये थे आगे रख त में प्लाजमा की मात्रा होती है उस वात को दिया देजें तो इग्रह्रों प्राश्न क्या करा थेफडे से सुधरक्त आता है पुर्छली 11 में छो देखेंगा जो बायां अलिंद होता है उसी में प्राकृति रूम से ठोस इधन है प्र करतको फो सी नहीं अगा भागता है के 27 फरोरी को जो होने वाला एक्जाम है उससे इंपार्टेंट बहुभी गल्पी प्रश्ण साइंस के हमने साल्व करा दिया पैरबचो जो की वीडियो आपको तीन पार्ट में करके मिलने वाली है फर्स्ट पार्ट आचुकी है सिकेंड पार्ट भी आचुका थर्ड पार्ट बेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भात थैंक यू आप लोग उमीद करते होंगे उमीद कर रहे हैं प्रबचो कि आप लोग का एक्जाम बहतरीन होगा और बेस्ट रिजल्ट भी आपका आए बाए बाए